हेलो टुरेंट्स हम लोग प्रस्णावली 12.25 और कॉस्सिन नम्मर है 5 क्या करया कि एक सम्चत्रभुजाकार घास के खेत में 18 गायों को के चराने के लिए घास है जदी इस सम्चत्रभुज की प्रतेग बुजा 30 मीटर और बड़ा विकर्ण 48 मीटर है तो प्रतेग गाय के चर भाग कर दे थारता भाग कर दे तो पता चलिएगा कि प्रतेग गय के लिए खितने चाहिए तो पहले तो मैं यह पर सम्चत्रभुज पहले बना लेता हूं हम जानते हैं कि सम्चत्र भुजाए बराबर होती है और इसका एक बड़ा विकर्ण भी दिया हुआ है ठीक है यह 30 मीटर है ये भी 30 मीटर है ये भी 30 मीटर होगा और ये भी 30 मीटर होगा बड़ा बिकर्ण है 48 मीटर तो इसका राम देते हैं A B C D माल लेते हैं कि A B C D एक सम्चत्रभूज हैं जिसका बिकर्ण A C बड़ा है तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर देख भूजा यानि कि A B इक्वाल टू में B C इक्वाल टू में C D इक्वाल टू में D A ये क्या हो जाएगा 30 मीटर होगा और बिकर्ण A C जो है वाक्वी 48 मीटर हो जाएगी समझ गया चलिए तो अगर हमने देखें स्तिर्भूज A B C में इसके शित्पल के लिए और A D C में तो दोनों सो एक ही जैसा है चलिए तो चलते हैं पहले हम लोग एक स्तिर्भूज A B C में अगर एक का शितपल निकाल लेंगे तो दो से गुरा कर देंगे तो पूरे का शितपल हो जाए क्योंकि इसमें विद्यों को भुजाए सेम ही है चलिए इसमें A बराबर में ले लेते हैं 30 मीटर B बराबर में 48 मीटर और C बराबर में 30 मीटर अब इसके बाद लिखते हैं तिर्भूज का अर्ध परिमाब सेमी परिमीटर इसका क्या होता है तिनो भुजा का योग और वटा में दो यह नहीं हो जागा 30 प्लस का 48 प्लस का 30 वटा में दो मीटर कितना हो जागे आपड़? 108 वटा में 2 मीटर 44 मीटर हो जागा अब इसके बाद देखिए यहाँ पर तिर्भूज ABC का सिर्भ निकालता है क्या हो जागा? तो रूट अंडर S into S minus A into S minus B into S minus C यह नहीं हो जागा रूट अंडर 44 गुना में 44 माइनस का 30 44 माइनस का 48 फिर यहाँ हो जागा 44 माइनस का 30 मीटर स्कार है ना? चोड़ यहाँ इससे सॉल्ट करते हैं क्या हो जागा? रूट अंडर 44 गुना में यहाँ पर देखिए घटा देंगे 24 होगा फिर यहाँ पर 6 हो जाएगा फिर यहाँ पर 24 हो जाएगा मीटर स्कार चलिए 44 का हम लोग क्या करते हैं? कि 3 गुना 3 गुना में 6 कर देते हैं 24 गुना 6 गुना 24 यह पेर बन गया इसलिए मैंने और जादा नहीं तोड़ा है चलिए अब आगे दखिए आपके क्या हो जाएगा 3 का पेर बन गया 6 का और 24 का मीटर स्कार तो कितना आ जागे आपके? गुना करेंगे तो तो आज जागे 18 गुना 24 कितना हो जाएगा? 432 मीटर स्कार अब हम लोग लिख सकते हैं हाँ पर कि समचत्रभूज समचत्रभूज A, B, C, D का छत्रफ़ल दो गुना हो जागा तिरभूज A, B, C का छत्रफ़ल का है शाणी देखिए क्या हो जाएगा? दो गुना में 432 मीटर स्कार तो जानी क्या हो जाएगा? 864 मीटर तो अब इसके बाद हमें प्रतेक गाय के लिए निकालना कितना छेत पलबचे करते हैं, प्रतेक गाय के लिए घास के मैदान का छेत रफान तो 864 और बत्ता में कितना 18 को के लिए था ना जी, चरिए तो भाग कर देंगे 18 से, तो क्या जाएगा और तारीस मीटर इसको प्रतेग गाय के लिए होगा कॉसर नमर शिस देखिए क्या करा है दो विभिन रंगों के कपड़े के दस तिर्वजकार टुकड़े को सी कर एक छाता बनाए गया है दो विभिन रंके हैं देखिए लिए अना यहां का ऐसे फिगर में हमने माल लेते हैं कि काला और सफेद है तो दो विभिन रंके है यानि कि पांच को काला और पांच को सफेद ऐसा मिलके बनाए प्रतेग टुक्रे की माबदी है 20 सेंटीमीटर 50 स है ये वजला सेंटीमीटर और ये भी थे खांती लेजान वीता सब्सक्रेयं कि प्रतेक्यस गमें कितना कप्रा लगा है नहीं है प्रतेग तुक्डे की भ्जा कारते की स्थे A बरावर में 20 cm B बरावर 50 cm और C बरावर 50 cm यहाँ पहली सकते हैं तिर्भूज का अर्ध परिमाब क्या हो जागा S बरावर में A प्लस B प्लस C और बट्टा में 2 है न जी वह यहाँ रख देते हैं वेलू को 20 प्लस 50 प्लस 50 बर्टा में 2 cm 120 बर्टा में 2 60 cm यहाँ पहली सकते हैं कि तिर्भूज का अच्छ तरफल क्या हो जागा रूट अगर S इंटू में S माइनस A इंटू में S माइनस B इंटू में S माइनस C चलिए इसमें अब रखते हैं हम लोग रूट अगर 60 गुना 60 माइनस का 20 60 माइनस का 50 60 माइनस का 50 cm2 रूट अगर 60 गुना 40 गुना 10 गुना 10 यह तो पेर बंजार सेंटीमेटर इसमें देखने में चलिए यहाँ पर 6 है ना 60 है तो 2 गुना 3 गुना 10 कर दीदे 40 है तो 2 गुना 2 गुना 10 कर देते हैं और फिर 10 गुना 10 यह पेर बना 2 का पेर बना और यहाँ 10 का यानि हो जागे हाँ पर 10 है दो बार और रूट अंडर दो तिया छे यानि कि 200 रूट छे सेंटीमेटर स्क्वार चैनि यह तो लिख सकता है पहले पहले रंग के कपड़े का 6 त्रफल 5 को टुकड़ा होगा यानि आ जाएगा 1000 रूट छे सेंटीमेटर स्क्वार फिर दूसरे रंग के कपड़े का 6 त्रफल पास उग्राव भी पास उट उग्रा है 200 रूट छे सेंटीमीटर स्क्वार और 1000 रूट छे सेंटीमीटर स्क्वार याप क्या न साम देगा उसनमर 7 देखिए एक पतंग तीन भिन-भिन सेड के कावर से मनिया है देखिए एक गो तिन पतंग की उपरी भाग 12 सेंटीमीटर बिकण वाला एक मार ये उपर वाला निचला भाग 6 सेंटीमेटर चेंटीमीटर प्रेट में कितना कागज प्रेट सुआ है यह हमें बताना है प्रतेक में चलिए समझें यहां पर पहले और दूसरे सिटमेंस बराबर ही कागल नगा होगा क्योंकि देखिए यह एक वर्ग दिया है ठीक है क्या का रहा है कि वर्ग का विकर्ण हमारे पांद दिया है 32 cm ABCD इसको नाम देते हैं ठीक है यहां ओ देते हैं यहां उपर ही देते हैं माना ABCD एक वर्ग है जिसके विकर्ण जिसके विकर्ण बिंदू ओ पर काटते हैं ठीक है तो यह क्या होता है यह जो काट रहा है यह विकर्णों को दो बराबर भाग बाता है यह देखिए यह AC और BD विकर्ण दोनों बराबर है यह 32 cm है अगर हम लोग OA equal to में OC लिख देते तो बिल्कुल होगा जो किया आदा होगा किसका AC क्या यानि कि OA equal to में OC equal to में 32 बटा में दो 16 cm OA बराबर में OC बराबर में 16 cm यह भी 16 cm यह भी 16 cm अब देखते हैं पहले वाले सेड का लिखें लिखें यहां पर कि सेड है न जी एक दो तीम इसमें पहले सेड का सेड एक का छेतर पर एक बटा दो अधार बीडी और उचाई ओए या यह हो तिक ओए यह ही लिख देते हैं समझ गया ना इस तिर्व में यह लंब लंब सम्दिवाजी करता है एक बटा दो यह है 32 और गुना में 16 cm2 इसको काट सकते हैं 16 यहीं कि 256 आ जाएदा सेड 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 वाले का निकालते हैं सेड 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 का छेतर पर एक बटा दो अधार हो जाएगा आपका बीडी वह चाई हो जाएगा और सेड बटा दो थ्री के लिए यहां पर देखिए तो सेड तीन में बुझाई ले लेते हैं A बराबन में माल लेते हैं यहां पर 6 cm B बराबन में 6 cm और C बराबन में आठ सम्गूलता है तो इसका चत्पर निकालने के लिए हिरौन सुत्र का परियोग करेंगे चलिए तो लिखते हैं चलिए 6 पलस का 6 पलस का 8 बर्टा में 2 cm यानि 20 हो जाएगा बर्टा में 2 cm 10 cm आजएगा तो अब तिर्भूज का चिरत्रफान निकालते हैं तिर्भूज का चिरत्रफान क्या होता है root under s into s minus a into me s minus b into me s minus c ठीक है चलिए देखिए क्या हो जागया यह पर ली सकते है s3 है s3 का चत्पा ठीक है root under 10 10 minus 6 10 minus 6 10 minus 8 centimeter square 10 into 4 into me 4 into me 2 centimeter square 10 को 2 गुना 5 कर देते है और गुना में 4 गुना 6 गुना 2 centimeter square तेहां से देखिए पेर में जागा 2 गुना 4 root under 5 centimeter square 8 root 5 centimeter square इसे decimal में भी कर सकने है 8 into में इसका 2.23 हो जाएगा है ना multiply कर दीजे आ जाएगा यहां से आ जाएगा कितना 17.84 centimeter square समझ गहे लेकिन आपके book में 2.24 यूज किया है ठीक है अगर 2.24 रखेंगे तो देखिए क्या आ जाएगा 2.24 रखेंगे तो थोड़ा से value बढ़ जाएगा उससे कोई दिक्कत तो नहीं है फिर भी आ जाएगा 17.92 centimeter square तो कोई दिक्कत यह भी चलेगा वो भी ठीक था ठीक है तो उसे नमर 8 देखिए क्या फर्स पर एक फूल का डिजाइन 16 तिर्बुजाकार टाइल्सों से बनाया गया है इसमें 16 तिर्बुजाकार टाइल्स है जिसमें प्रतेक की भुजाएए यहाँ पर देविया इन टाइल्सों को 50 मीटर 50 रुपैसे प्रती सेंटी मीटर स्कायर के दर से प्रतेक तिर्बुज की भुजाए प्रतेक तिर्बुज की भुजाए यह बराबर में 9 सेंटी मीटर बी बराबर में 28 सेंटी मीटर और सी बराबर में 35 सेंटी मीटर है ठीक है ऐसा हम लों यहाँ पर बाण नेतने हैं ठीक है आप इसके बाद देखिये क्या होता है चलिए हम लोग पहले निकालते हैं तिर्बुज का अर्ध परिमाप तीनों भूजा का योग और बट्टा में दो यानि हो जाएगा 9 पलस का 28 पलस का 35 और बट्टा में 2 सेंटीमीटर इसलिए अब इनको जोड देते हैं कितना हो जाएगा है हाँ 22 का दूर 1 62 बट्टा में 2 सेंटीमीटर 72 होगा ना 72 होगा 22, 23, 25, 27 चलिए 36 तेंटीमीटर आर्थ परिवाब आगया है ना जी चलिए तब तिर्भूज का चत्रपाद देखे लेता है तिर्भूज का चत्रपाद ठीक है रूट अडर S इंटू में S माइनस A इंटू में S माइनस B इंटू में S माइनस से रूट अडर 36 36 माइनस का 9 36 माइनस का 28 36 माइनस का 35 सेंटीमीटर आर्थ ठीक है चलिए देखे है रूट अडर 36 यहाँ पर 27 यहाँ हो जाएगा आपका कितना है 8 ठीक है यहाँ पर 1 सेंटीमीटर है स्पराद यहाँ देखते हैं क्या जागा यहाँ पर देखें 9 इन्टू 2 इन्टू 2 27 को 9 इन्टू 3 और 8 को 2 इन्टू 2 इन्टू 2 सेंटीमीटर स्कॉराद दो का दुग पेर बन रहा 9 का 1 और यहाँ पर 3 और 2 यानि कि 6 बच जागा कितना जागा 36 रूट सेंटीमीटर स्कॉराद तो क्या हो जागे हैं आपे 36 और इसका दस्वल में मान हो जागा 2.45 तो कितना हो जागे इसको गुना कर देंगे तो 36 में गुना कर देंगे 2.45 से 38.2 सेंटीमीटर स्कॉराद यहाँ पर लिखें में इल्कुल 16 त्रिभुजाकार ताइलू का छेत्रफल क्या हो जागे 16 गुना में 88 दसम्हलों दो यानि आजागा कितना जागा जेगा 1411 दसम्हलों 2 सेंटीमीटर स्कॉराद अब इनको लिखेंगे टाइलों को पॉलिस कराने का पॉलिस कराने का खर्च क्या हो जागा 1411 दसम्हलों 2 गुना में 50 पैसर तो कितना जागे हैं हापके तो इसको उग्रा कर देते हैं 1411.2 में हम लोग 0.50 से तो यह आप आजागा 705 रुपया 60 पैसा यह आपका एंसर हो जागा समझ गए तो उसे नमर 9 देखिए एक खेद समलम के अटार का है जिसकी समानतर भुझा है 25 सेंटी मीटर और 10 सेंटी मीटर है इसकी आप समानतर भुझा है 14 मीटर और 13 मीटर है तो इस खेद कैसे पर गयाती है चलिए हम लोग यहाँ पर एक समलम चत्मुझ गणा लेते है ठीक है इसका नाम दे देते हैं आपर A, B, C, D समानतर भुझा है 10 मीटर और 25 मीटर है आज समानतर भुझा है 14 मीटर और 13 मीटर है चलिए इसमें थोज़ी सी रशना करने होगी हम लोग यहाँ पर एक समानतर भुझा है ठीक है यह समानतर भुझा है यह 10 मीटर और यह 10 मीटर यह भी 10 मीटर हो जाएगा यह आपका 13 है तो यह 13 मीटर हो जाएगा यह तोटल पचीस है और यह 10 हो जाएगा तो यह कितना हो जाएगा हमें हमान लेते कि माना A B C D A के समलम चत्रभूज है समलम चत्रभूज है जिसमें A D समानतर है B C और यहां पर दिया हुआ है अलग-अलग मान रजी A D equal to में दिया हुए यहां पर 10 मीटर B C equal to में दिया है पचीस मीटर आस अमानतर बुज़ा A B दिया है 14 मीटर और C D दिया है 13 मीटर चलिए अब यहां पर हम लोग यहां पर इसमें रचना क्या है कि A E समानतर C D खीचे या D C खीचे ठीक है D C खीचे है है ना E कहां पर है B C पर इस्तित है इस तरह से है चलिए अब इसके बार देखिए तो यहां पर हम लोग यह समानतर खीचे दिया है अब तरह कौन लिखने जाए यहां पर एक लंब डालते हैं हम लोग पहले इसी लंब को निकालने वारे हैं यह यह लंब निकल जागा हमारा काम होगा तिर्भूज A, B, E में यहां पर लिखते हैं तिर्भूज का अर्ध परिवाब तिर्भूज का अर्ध परिमा यानि सेमी परिमेटर A, B, C, मटा में दो हो जागे हैं पर 15 प्लस का 13 प्लस का 14 मटा में दो मेटर इनको जो जो देते हैं 5, 3, 8, 4, 12, 1, 3, 1, 4, मटा में दो मेटर कर जाएगा एक कई से मीटर यह हो जाएगा अर्ध परिमा आप आगया अब इसका छेतरफन देखते हैं तिर्भूज का छेतरफन क्या होता है फर्मला रूट अंडर S into S minus A into S minus B into S minus C जानि हो जाएगा तिर्भूज A, B, E का अच्छेतरफन रूट अंडर 21, 21 minus 15, 21 minus 13, और फिर 21 minus 14, मीटर स्कार चलिए अब इसे आगे यहाँ पर स्वालू करते हैं 21 गुना में 6 गुना में यहाँ पर 8 यहाँ पर आ जाएगा 7 मीटर स्कार तो देखिए 21 है तो इसको 3 गुना में 7, 6 है तो यहाँ 3 गुना में 2 कर देते हैं और 8 है तो 2 गुना 2 गुना 2 और गुना में 7 मीटर स्कार चलिए अब इसे सौल पर देते हैं दू का पेर दू बार बन गया तीन का पेर बन गया और एक 7 है ठीक है चलिए तो यहाँ पर आ जाएगा आपका 84 मीटर स्कार यह किस का तिर्भूज A, B, E का छित्रफल होगा ठीक है अब इसके बाद देखते हैं अच्छा इस तिर्भूज के छित्रफल के लिए हम लोग एक बटा दो अधार गुना में चाहिए भीत लगा सकते हैं एक बटा दो अधार हो जागा B, E और उन चाहिए हो जागा E पाच बार में टीन से करते हैं यहाँ पर कितना जागा चलिए आज जागा F उक्वाट में नीचे मीटर था जागा शापन और बटा में पाच मीटर अब इसके बात देखते हैं अब लिख सकते हैं आपका कि समलम चत्रहूज समलम चत्रहूज समलम चत्रहूज A, B, C, D का छित्नफा एक बटा दो समांतर भुजाओं का योग यानि कि A, D, P, L, C और गुना में सेस्लब यानि समांतर भुजाओं के बीज़ की दोरी एक बटा दो यहाँ पर 10, यहाँ पर 25 और गुना में यहाँ पर 56 बटा में 5 मीटर स्क्वार देखिए, इसको काट सकते हैं 28 बटा में देखे, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका यहाँ आजाएगा आपका यहाँ पर यहाँ पर कितना हो जागा जी 35 और गुना में 28 बटा में 5 मीटर स्क्वार इसे साथ मार बतारे हैं. यहांसे गुना कर रहते हैं. 28 में 7 से गुना कर दो, तो क्या हो जाएगा? 28 सत्य अっぱ जाएगा 106 में. 190 मीटर स्कॉáng तो सम्चत्गुज का छत्भल हो जाएगा. आज की क्लास में इतना ही रहने जरता है. नेक्स्το वीडियो में आगे देखेंगे, आपका हमारे तीन holder को subscribe करना हुआ आप पहला है, Pathfinder Classes छच्छपरा Pathfinder Classes छपरा दूसरा है आपके पास भारती भवन रवी कांत सर और तीसरा चनल है रवी कांत सर, RD सर्मा संद। सब्सक्राइब कर लेंगे इसे लिटेर वीडियो के लिए सीधिये डिस्क्रिप्शन में इसे लिटेर नोट्स के लिए गूगल पर जाकर सच करेंगे www.ravikant.sir.com और यहां जाकर आप सभी क्लासे के नोट सुनके पीडियेप को लोट कर सकते हैं पढ़ सकते हैं आप सभी को कैसे रखते हैं थैंक्स पर वाचिंग